तो ये बड़ा सवाल है। दरअसल पड़ोसी के साथ रिश्ते बेहतर हों, इससे अच्छा क्या हो सकता है? सामरिक रिश्ते बेहतर हों, आर्थिक रिश्ते बेहतर हों, राजनीतिक रिश्ते बेहतर हों, तो पूरे क्षेत्र के विकास के लिए बहुत अहम होता है और सकारात्मक भी होता है। इसलिए हमेशा कोशिश चलती रहती है। लेकिन सवाल ये उठता है कि जब पड़ोसी चीन जैसा देश हो तो वहाँ पे हम जिस गर्मजोशी से रिश्ते को बेहतर आगे कर रहे हैं, उसमें हमें किस तरह की सावधानी बरतनी चाहिए। और भी कई सारे सवाल उठ रहे हैं, क्योंकि दोनों देशों के स्टेटमेंट आने के बाद लोग अलग अलग नज़रिए से इस पूरे घटनाक्रम को देख रहे हैं। तो इसी पर हम चर्चा करेंगे और हमारे साथ खास मेहमान हैं, इनमें जुड़े हैं पूर्व डिप्लोमेट प्रभु दयाल साहब हैं, पूर्व डिप्लोमेट दीपक वोरा जी हैं, जेएनयू के प्रोफेसर स्वर्ण सिंह हैं, फॉरेन पॉलिसी एक्सपर्ट स्वस्ति राव हैं और global trade research initiative के फाउंडर अजय श्रीवास्तव साहब हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आप सभी मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे शो में जुड़ने के लिए। सबसे पहले मैं चलूँगा प्रभु दयाल साहब आपके पास। आपने दोनों देशों के तरफ से जो औपचारिक बयान जारी किए गए हैं उसको गौर से आपने देखा होगा। जो गर्मजोशी भारत के बयानों में दिखा, वो गर्मजोशी मुझे थोड़ा सा चीन के बयानों में नहीं दिखी। भारत जहां एग्रीमेंट की बात कर रहा है, भारत जहां डिसएंगेजमेंट की बात कर रहा है, वहां चाइना महज एक रिजोल्यूशन की बात करके आगे बढ़ता हुआ दिख रहा है। तो इस तरह के स्टेटमेंट आना चीन की तरफ से और भारत का स्टेटमेंट आपने देख ही लिया, क्या इशारा करता है? ये जो समझौता है वो कितना ठोस है?
पहले तो आपके शो में आकर मुझे बड़ी खुशी है और मैं आपको धन्यवाद देना चाहूंगा कि आपने मुझे आमंत्रित किया। ये बिल्कुल सही आपने जिक्र किया कि भारत की तरफ से जो बयान जारी किए गए हैं और चीन की तरफ से जो कहा गया है उसमें कुछ फर्क सा नजर आता है। देखिए, डिप्लोमेटिक मामलों में दो बड़ी अहम चीजें होती हैं, कॉन्टेक्स्ट और टाइमिंग, और इन दोनों पर अगर हम गौर करें तो हम ये जान सकते हैं कि ये जो ब्रिक्स की समिट मीटिंग हुई है उसके एक दिन पहले ये बयान जारी किया गया और जो शी जिनपिंग हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी के साथ मीटिंग होनी थी उसके 2 दिन पहले। तो पूरा इसका कॉन्टेक्स्ट स्टेटमेंट का और इसकी टाइमिंग इन मुद्दों से डिटरमिन हुई, क्योंकि रूस मेजबान है। रूस चाहता था कि ब्रिक्स में किसी तरह के ऐसे मतभेद ना जाहिर हो, एकता जाहिर हो, नहीं तो जो संदेश वो पश्चिमी देशों को देना चाहता था वो नहीं दे पाएगा। तो रूस ने भी कुछ पीछे से दबाव डाला चीन पे कि किसी तरह के कुछ समझौते की बात करो ताकि ये मतभेद न सामने आए। तो इस वजह से मैं कहूंगा कि हालांकि हमारे दोनों देशों के बीच में, चीन और भारत के बीच में तनाव कम करने की दिशा में ये एक महत्वपूर्ण कदम है, लेकिन भारत को चीन की मंशा के प्रति सतर्क रहना होगा और ये देखना होगा कि क्या LAC पर पीछे हटने की बातचीत के बीच क्या भारत चीन पर भरोसा कर सकता है। जो उनके फॉरेन मिनिस्ट्री के स्पोक्समैन हैं, उन्होंने भी जो बात की उसमें कहीं डिसएंगेजमेंट की बात नहीं, एक रेजोल्यूशन की बात हुई कि किस तरह से जो मुद्दे हैं उनको रिजॉल्व करने के लिए हम कार्य करेंगे। और इसके साथ साथ ही उन्होंने जो प्रेस कॉरेस्पॉन्डेंट से बात की तो उनसे 3 बार ये सवाल पूछा गया डिसएंगेजमेंट को लेकर, और वो इस सवाल से परे हो गए और उन्होंने इस सवाल का सीधा सीधा जवाब नहीं दिया, बल्कि सिर्फ वो उसी रेजोल्यूशन कि हम एक रेजोल्यूशन पे पहुंचना चाह रहे हैं कि वो जो डिफिकल्टीज इनको रिजॉल्व किया जाए। साथ ही साथ जो पीएम मोदी और शी जिनपिंग की मीटिंग के बाद जो दोनों साइड्स ने बयान जारी किए उनमें भी बहुत फर्क है। हमने डिसएंगेजमेंट की बात की, चीन ने ऐसी कोई बात नहीं की। तो कुछ चीन की नजर पे थोड़ा सा चीन की बातों पे नजर रखनी होगी, क्योंकि वो जो कहते हैं और जो शायद करते हैं उसमें कुछ फर्क सा।
बिल्कुल, आपने बहुत अच्छी बात कही कि समझौता हो रहा है, बातचीत आगे बढ़ रही है, बिल्कुल सकारात्मक पहल है, इसकी तारीफ करनी चाहिए हम लोगों को। दीपक वोहरा साहब, एक सवाल जो दयाल साहब ने उठाया वो वाकई सोचने वाली बात है कि ऐसे समय में किया गया जब ब्रिक्स समिट चल रहा था, ऐसे समय में किया गया जब यूएस में इलेक्शन होने वाला है, नई सरकार आएगी उसके साथ भी हमें संबंध बनाने हैं, उसके अलग रणनीति हमारी होगी। तो ये समझौता करने के पीछे आपको क्या लगता है कि असली वजह संबंध सुधारना था या फिर ये टाइमिंग जो था बहुत महत्वपूर्ण था कि रूस चाहता था कि हम एक बेहतर संदेश दें, या फिर चीन की मजबूरी थी कि हमें तो समझौता करना पड़ेगा, भारत जैसे मजबूत ग्लोबल साउथ वॉइस के साथ हम मतभेद रख के जाएंगे तो हमारी बेइज्जती होगी अंतर्राष्ट्रीय प्लेटफॉर्म पे।
आभारी हूँ सर, बहुत बहुत धन्यवाद, आप मौका देते हैं आपके शानदार चैनल पर आने का। पर शिकायत यह है कि एम्बेसडर प्रभु दयाल हैं, मैडम राव हैं और बाकी विशेषज्ञ हैं, तो मेरी क्या जरूरत है, इनकी जानकारी मुझसे कहीं ज्यादा है। Ambassador Prabhu Dayal is a legend in the foreign service. अब मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूँ कि मेरी आवाज साफ आ रही है सर। पहले so that you know where I come from, 1962 में मेरा परिवार बिखर गया था, हम लोग अनाथ हो गए थे सर, और ये चीनियों ने मारा था, क्षमा करिएगा, गिरफ्तार करने के बाद हाफ कर्नल। अब मैं आपसे कुछ और कहना चाहता हूँ। ये self declared super power China अब ये क्लाइंब डाउन क्यों कर रहा है, मैं बता देता हूं। मैं सवाल पूछूंगा और जवाब आपको खुद मिल जाएंगे। ये जो बुढ़ी फौज है चाइना की, PLA, क्या ये वन चाइल्ड पॉलिसी याद है आपको इनकी होती थी? और आजकल तो मेरे चाइनीज दोस्त के साथ मैं मजाक करता हूं कि भाई तुम्हारी 72 साल की उम्र हो गई है, बहुत अब ये राइट टाइम है फौज में भर्ती हो जाओ, तुम्हारी फौज तो बुढ़ी हो रही है। तो ये वन चाइल्ड जो डिक्टेट था ये इनको बर्बाद कर रहा है। Can the People's Liberation Army fight the Indian military? No.
चाइनीज सोल्जर्स जो हैं वो बीमार हो रहे हैं उन हाइट्स पे जहां पे वो बैठे हुए हैं इस समय। हाँ, हमने ये देखा है कि हर सप्ताह एक PLA का सिपाही वेदर के कारण मर जाता है और वो वहां पर हीटेड प्रेशराइज्ड टेंट्स में रहते हैं। हमारे लोग वहां पर आप जानते हैं किस हालात में रहते हैं। हमारी आर्मी एक्लेमेटाइज हो चुकी है टोटली, चाइनीज हो चुके हैं नहीं। हम लोग पेट्रोल करते हैं ऑन फुट, वो आते हैं गाड़ियों में, बाहर नहीं निकलते। और सर आपको याद होगा 2020 के बाद 2021 से ये टिबेटन्स को रिक्रूट करने की कोशिश करें, क्योंकि उनको आदत है हाइट्स पे रहने की। ये चाइनीज लोगों को नहीं है। इनकी रोटेशन मालूम है सर आपको, 2 हफ्ते में वापस बुला लेते हैं, कहीं वो मर ना जाए वहां पे जो बैठा हुआ है, मौसम ना उसको मार दे। हमारे तो 3-3 महीने वहां बैठते हैं। फिर आपने जिक्र किया था of the global south. China तो प्रिटेंड करता है ना मैं ग्लोबल साउथ का लीडर हूं। एक भी देश सर, 3 अफ्रीकी देशों में मैं विशेष सलाहकार हूं। कोई भी चीन पे भरोसा नहीं करता। मुझसे कहते हैं कि हम जब भी जाते हैं वो समिट्स के लिए, चाइना अफ्रीका फोरम जो है, ये पैसे देते हैं तो हमें बड़ी खुशी है, लेकिन जब हम कॉन्ट्रैक्ट पढ़ते हैं तो उसमें हमें नजर आता है किस तरह से ये धोखाधड़ी हमारे साथ करते हैं। सो चाइना की टॉप प्रायोरिटी क्या है sir in terms of territory? Economy तो उनकी खत्म हो गई है, ये आप जानते हैं। पहला उनका टॉप प्रायोरिटी है ताइवान, उसके बाद मंगोलिया, उसके बाद वो जो आइलैंड्स हैं साउथ चाइना सी में जिनके ऊपर विवाद चल रहा है। क्या उन्होंने भारत की जो भूमि है उस पर अपना क्लेम छोड़ दिया है? बिल्कुल नहीं। वो सिर्फ इस सरकार का नहीं है, जो सरकार इस समय ताइवान में है कुओमिंटांग की, उनका भी यही आइडिया था कि ये सब भारत की जो धरती है ये हमारी है। अगर चीनियों का बस चले sir, I won't be surprise अगर कल सुबह पिंग पोंग टिंगलिंग जो भी है उसके पलंग के नीचे एक मैप मिले और वो बोले अरे चेन्नई तक तो हमारा राज होता था, वो तो सब हमारा है। कतई ही भरोसा नहीं कर सकते। चीन इस समय कमजोर स्थिति में है, इसीलिए दिखाने की कोशिश कर रहा है कि मैं बड़ा रीजनेबल हूं, बट इन पे भरोसा करना आत्महत्या के समान है सर।
इसमें एक चीज आपने जो कहा, इसी बात को आगे।